आज हम जिस जॉब notification के बारे में बात कर रहे हैं वो infosys में निकला है, Infosys mega off campus drive 2019। इसमें सारे फ्रेशर्स एलिजिबल है, मतलब ये फ्रेशर्स के लिए ही है। सिस्टम इंजीनियर की पोस्ट है। इसमें 2016, 17, 18 batch वाले पास आउट, जिन्होंने 2016 में जो पास हुए हैं, 2017 में जो पास हुए, 2018 में पास हुए हैं, सभी BE BTech वाले सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं, चाहे कोई भी ब्रांच हो, ऑल इंजीनियरिंग स्ट्रीम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा MCA MSc वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये एक प्राइवेट कंपनी है, पर ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी, ये अपना एक ऑफ कैंपस निकाला है ताकि जिन कॉलेजों में ये कंपनी नहीं आती है तो उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी कि ये इस ऑफ कैंपस में जाके जॉब लग सकते हैं। तो आइए हम इसके बारे में देखते हैं। कंपनी का नाम है www.infosys.com, ये इसकी वेबसाइट, इस पर जाके आपको अप्लाई करना है। पोजीशन हम देखते हैं system engineer, experience freshers, basically freshers के लिए ये जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया होगी कहीं भी। पहले इसमें ट्रेनिंग मिलती है, फिर जॉब लोकेशन होती है। देखो इसमें आपको इंटरव्यू लोकेशन कहाँ कहाँ होगा, मतलब टेस्ट कहाँ कहाँ होगा, अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, कोचिन, देहरादून, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, जयपुर, इंदौर, कानपुर, कोलकाता, मदुराई, मैंगलोर, मुंबई, नागपुर, पुणे, तिरुवनंतपुरम, विजयवाड़ा, विजाग, मतलब इन सब जगह इसके, इन सब सिटी में इसके इंटरव्यू या टेस्ट लोकेशन होंगे। तो अगर आपकी जो भी नियरेस्ट सिटी है आप उसमें फिल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसमें सैलरी वगैरह की देख लेते हैं। Salary BE BTech MCA MSc वालों को 3.25 लाख पर एनम का पैकेज होगा और जो ME MTech है उनको 3.5 लाख पर एनम का पैकेज होगा। अब हम इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या आपने BE BTech ME MTech किसी भी स्ट्रीम से किया है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। MCA MSc अगर आपने कंप्यूटर साइंस से, MCA MSc अगर आपने कंप्यूटर साइंस से किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स के किया है, मैथमेटिक्स से किया है, स्टेटिक्स से किया है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपका एक अकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा होनी चाहिए, consistently excellent academic track record, candidate graduating 2016, 17 और 18। मतलब इसमें यह है कि आपके अगर इसमें वही लोग जो अप्लाई करते हैं वही लोग शॉर्टलिस्ट होते हैं। इसका 10th 12th और बीटेक में 60% से ऊपर होता है, मोस्टली वही शॉर्टलिस्ट होते हैं। तो आपको पहले अप्लाई करना है और अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो गए तो आपके मेल आएगा, उसमें आपके इंटरव्यू लोकेशन, टेस्ट लोकेशन सब होगी, मतलब मोस्टली 60% से ऊपर होना चाहिए। तो अब हम इसमें अप्लाई करते हैं, कैसे इसमें अप्लाई करना है। ये देखो ये जॉब है मॉन्स्टर पे भी पोस्टेड हुई है, ठीक है। तो और या फिर आप इनकी डायरेक्ट इनकी जो भी इनकी करियर वेबसाइट है infosys की, उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं या मॉन्स्टर के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट इसको आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कीजिए, ठीक है। आप गूगल पे सिर्फ infosys ये off campus drive अगर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब हम इसमें बात करते हैं कि इसमें क्या होता है। इसमें देखो आपके क्या होता है, इसमें क्या होता है कि टेस्ट होता है। सबसे पहले तो आपको क्या होता है, पहले आप शॉर्ट लिस्ट होंगे, आपको मेल आएगा, फिर टेस्ट होगा, टेस्ट के बाद क्या होगा, आपके इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो पहले तो आपको इसको अप्लाई करना है अगर आपकी एलिजिबिलिटी मैच होती है। टेस्ट में क्या होता है, रीजनिंग आती है, इंग्लिश आता है और मैथ्स आती है। सबसे ज़्यादा नंबर की जो आती है इंग्लिश आती है। तो पहले तो आपको शॉर्ट लिस्ट होना पड़ेगा। अगर आपके परसेंटेज वगैरह अच्छे हैं, 60% से ऊपर ऑल थ्रू अकेडमिक में, तो आप शॉर्ट लिस्ट होंगे। फिर आपके फिर क्या, आप जब उस टेस्ट में पास हो जाएंगे तो आपका इंटरव्यू होगा और फिर आपका ये पैकेज लगेगा, ठीक है। तो ये एक प्राइवेट जॉब है पर अच्छी अपॉर्चुनिटी, आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसका आप गूगल पे सर्च कीजिए Infosys off campus, वहाँ रजिस्टर कीजिए और आप मॉन्स्टर के थ्रू या डायरेक्ट इनकी वेबसाइट पे आप अप्लाई कर सकते हैं। Thank you.